Next question, question number ten, cos two A plus one upon one minus cos two A बराबर कोट स्क्वायर लाना है। तो अब ये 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 जो सूत्र होते हैं कोस टू ए के दो सूत्र होते हैं, तो इसमें हमें वो वाला सूत्र लगाना है जिससे वन कट जाए। तो कोस टू ए के स्थान पर हम यहाँ टू कोस टू ए बराबर एक तो होता है one minus two sine square A, दूसरा सूत्र होता है कोस टू ए बराबर two cos square A minus one. तो अब हम इसमें ये वाला सूत्र लगा लेंगे क्योंकि ये माइनस का है, ये ऊपर प्लस का है, तो इसमें कट जाएगा। तो two cos square A minus one और ये प्लस का वन है अपॉन, अब यहाँ वन माइनस माइनस आने के बाद ब्रैकेट लगा देंगे, फिर कोस टू ए का ये वाला सूत्र लगा देंगे one minus two sine square A. तो अब इससे वन से वन कट जाएगा, ऊपर क्या आ गया two cos square A upon यहाँ वन है माइनस और plus minus A minus minus plus two sine square A. One से वन कैंसिल और टू से two cancel, cos square A upon sine square A, तो किसके बराबर आ गया, ये आ गया कोट स्क्वायर ए के बराबर। ये हो गया सिद्ध। नेक्स्ट क्वेश्चन, सिद्ध कीजिए कि one minus cos theta upon cos theta, one minus cos theta upon cos theta into cosec square theta बराबर लाना है क्या, सेक स्क्वायर थीटा। तो अब हम सॉल्यूशन करेंगे। सबसे पहले सबसे पहले हम एल एच एस लेंगे, तो क्या है वन प्लस कोस थीटा बटे कोस थीटा और ये वन माइनस कोस थीटा बटे कोस थीटा, यहाँ आ गया कोस कोसेक स्क्वायर थीटा। तो अब हम क्या जानते हैं, एक बार ये फॉर्मूला बनना है यहाँ A minus B A plus B, ये वाला सूत्र बनना ए का स्क्वायर माइनस बी का स्क्वायर, तो one plus cos theta one minus cos theta, तो क्या होगा वन का वर्ग माइनस कोस का वर्ग अपॉन कोस थीटा की गुणा कोस थीटा में कर दी, क्या आएगा कोस स्क्वायर थीटा आ जाएगा। इसके बाद ये कितना है, ये क्या है कोसेक स्क्वायर थीटा। इसके बाद हम जानते हैं one minus cos square theta किसके बराबर होता है, ये साइन स्क्वायर थीटा के बराबर होता है upon cosec cos square theta. और ये कोस स्क्वायर थीटा को हम one upon sine square theta में तोड़ लेंगे। फिर इसके बाद साइन स्क्वायर थीटा से साइन स्क्वायर थीटा कट जाएगा, क्या बचा one upon cos cos square theta. तो one upon cos square theta इसके बराबर होगा सेक स्क्वायर थीटा के। ये इसकी आर एच एस आ गई। सॉल्यूशन सिद्ध कीजिए कि sine theta plus cos theta का whole square sine theta minus cos theta का होल स्क्वायर सिद्ध करके हमें दो लाना है। तो इसके बाद हम जानते हैं, क्या जानते हैं कि यहाँ ए प्लस बी का फॉर्मूला बनना स्क्वायर का, और यहाँ पर ए माइनस बी का होल स्क्वायर का बनना। तो ये खोल दो, साइन का वर्ग प्लस कोस का वर्ग प्लस इन दोनों पदों की गुणा का दुगना, two sine theta into cos theta. इसके बाद यहाँ प्लस का निशान है, इसके बाद ये खुल जाएगा ए माइनस बी का होल स्क्वायर, ए का वर्ग प्लस बी का, बी का वर्ग माइनस टू ए बी, ये माइनस वाला खुल जाएगा। तो पहले साइन का वर्ग साइन स्क्वायर थीटा, फिर plus cos square theta, minus है यहाँ पर तो माइनस में इन दोनों पदों की गुणा का दुगना two sine theta into cos theta. इसके बाद क्या करते हैं हम, अब हम जानते हैं कि ये, ये प्लस का है, ये माइनस का है, ये दोनों कट जाएंगे, सारा सारा कट जाएगा। इसके बाद sine square theta plus cos square theta बराबर क्या होगा, ये वन हो गया, और sine square theta plus cos square theta ये वन हो गया, तो कितना हो गया ये टू, इसका आर एच एस आ गई। ये बारह बी का क्वेश्चन नंबर बारह का ए, ये, ये है बी, बी पार्ट। तो सॉल्यूशन करेंगे, इसमें किस प्रकार करेंगे, ये वन माइनस कोस थीटा है और यहाँ पर वन प्लस कोस थीटा, यहाँ पर one plus cot square theta. तो सीधे करके एक लाना हमें, कितना लाना, एक। तो अब हम, हम जानते हैं A plus A minus B, A plus B, तो ये ए का वर्ग मतलब एक का वर्ग हो जाएगा, एक का वर्ग एक होता है, माइनस में को, कोस का वर्ग कोस स्क्वायर थीटा आ जाएगा। इसके बाद ये one plus cot square theta ये किसके बराबर होता है, कोसेक स्क्वायर थीटा के बराबर होता है। इसके बाद one minus cos square theta हम जानते हैं पीछे लगा दिया सूत्र, तो साइन स्क्वायर थीटा के बराबर होता है। इसके बाद ये कोसेक स्क्वायर थीटा को वन अपॉन साइन में तोड़ देंगे, साइन स्क्वायर थीटा, तो साइन स्क्वायर थीटा से साइन स्क्वायर थीटा कट गया, कितना बचा यहाँ वन बचा, तो ये इसकी आर एच एस आ गई।
फ्रेंड्स, यदि आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ इसको लाइक कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, क्योंकि फ्रेंड्स यदि आपने ये वीडियो देख ली है और आपको इसमें कुछ समझ में आया है तो फ्रेंड्स मुझे लगता है कि आपको अपने दोस्त को भी ये फ्रेंड शेयर करनी चाहिए, क्योंकि यदि आपको इससे कुछ नॉलेज मिली है तो आपके फ्रेंड्स को भी इससे यदि नॉलेज मिलती है तो हमारा तो कुछ नहीं जाता शेयर करने में, लेकिन उनको ये वीडियो मिल जाएगी और उससे फिर वो कुछ सीख सकते हैं। थैंक्स फॉर वॉचिंग, मिलते हैं अगले क्लास में।